हेलो दोस्तों, मैं हूं आपकी फार्मासिस्ट ज्योति और आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाली हूं CCM tablet के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। CCM tablet calcium और विटामिन डी की कमी का इलाज करने के लिए यूज़ की जाने वाली न्यूट्रिशन डाइट का एक सप्लीमेंट है। न्यूट्रिशन की कमी तब होती है जब हमारा शरीर भोजन से पर्याप्त पोषक तत्वों को अवशोषित या प्राप्त नहीं कर पाता है। शरीर के विकास और रोगों की रोकथाम के लिए हमारे बॉडी के लिए पोषक तत्व बहुत ही ज़रूरी होते हैं। इस टैबलेट में तीन सप्लीमेंट का एक कॉम्बिनेशन है, जिनके नाम है कैल्शियम साइट्रेट, कोलेकैल्सिफेरोल और फोलिक एसिड। और अब मैं आप लोगों को बताती हूँ कि ये तीनों कॉम्बिनेशन से हमें क्या फ़ायदे होते हैं और ये हमारे बॉडी में क्या वर्क करते हैं। कैल्शियम साइट्रेट हमारे हड्डियों की डेंसिटी को बढ़ाता है और उन्हें मजबूत बनाता है, जिससे हमें हड्डियों से रिलेटेड कोई भी जल्दी प्रॉब्लम नहीं होती है। और कोलेकैल्सिफेरोल विटामिन डी का एक रूप है जो कैल्शियम के अब्जॉर्प्शन में हेल्प करता है और folic acid new red blood cells का प्रोडक्शन करके और उनके रख रखाव में हेल्प करता है, जिससे हमें ऑक्सीजन मिलती है। और जब हमारे बॉडी में रेड ब्लड सेल्स की संख्या कम हो जाती है तो हमारे शरीर को पूरे शरीर में ऑक्सीजन पहुंचाने के लिए बहुत ही ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है और इन्हीं सब का इलाज करने के लिए इस टैबलेट का यूज़ किया जाता है। और अब बात करती हूँ कि इस टैबलेट को आप कैसे यूज़ करेंगे। तो इस टैबलेट को आप सुबह या शाम में खाना खाने के बाद या खाना खाने से पहले भी कर सकते हैं, या फिर इसके बारे में अपने डॉक्टर से भी सलाह ले सकते हैं। और इस टैबलेट को जब तक आपके डॉक्टर ने आपकी मेडिकल कंडीशन के आधार पर आपको लेने की सलाह दी है तभी तक आपको इस टैबलेट को लेने चाहिए, क्योंकि कुछ मामलों में इससे आपको पेट में दर्द, कब्ज, मांसपेशियों में कमजोरी, मतली और उल्टी जैसे कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। बट इन साइड इफ़ेक्ट्स पर आपको ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये टाइम के साथ धीरे धीरे अपने आप ही ठीक हो जाते हैं। और यदि फिर भी कोई साइड इफ़ेक्ट्स ज़्यादा टाइम तक बना रहता है या बिगड़ जाता है तो तुरंत अपने डॉक्टर को इन्फॉर्म करें। तो अगर आप लोगों को ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को टर्न ऑन ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें। Thank you.